हेलो गाइस, तो ये बात
अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है।
hello guys, welcome back to my YouTube channel. तो आज जो हम बात करने वाले हैं अपने एक Generic Controller के बारे में कि एक Generic Controller आपको जो क्यों खरीदना चाहिए और क्यों खरीदना नहीं चाहिए इस Video के बिना। तो मैंने जो एक Generic Controller मंगवाया था जो कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, तो ये वाला पर आया था तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा था आने के बाद। एंड ये इसके जो प्राइस थे वो मुझे पाँच सौ रुपये के अराउंड पड़े थे, फोर नाइन्टी नाइन, एक रुपये बचा के क्या ही कर लिया मैंने, पाँच सौ ही दिए थे खैर पूरे, तो मेरे को पाँच सौ का पूरा पड़ा था ये। और इस प्राइस में ये Controller जो है काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहा था और अच्छे अच्छे फीचर जो प्रोवाइड कर रहा था। लाइक इसमें दो फीचर तो ऐसे थे, पहला तो ये कि इसमें डुअल मोटर थी, इसमें वाइब्रेशन नहीं, लाइक जो, अ, हंड्रेड, टू हंड्रेड, थ्री हंड्रेड वाले जो Controller होते हैं उनमें वाइब्रेशन तो होती है नॉर्मल वाली, लेकिन उनमें डुअल मोटर नहीं होती। बट इस वाले Controller में जो है डुअल मोटर थी। और सेकंड फीचर ये था इसका कि हम जो है Controller से ही अपना पूरा पीसी को कंट्रोल कर सकते थे। करना तो निकालना तो पड़ेगा ही, तो मैंने इसको जो है निकाला एंड मेरे को जो पहली बार मैंने इसको जो पकड़ा तो इतना अच्छा नहीं लगा, क्योंकि इसकी जो ग्रिप है साइड में, जो लेफ्ट एंड राइट वाली जो ग्रिप है वो प्लास्टिक की है, रबड़ की नहीं है, सबसे पहली बात। तो ग्रिप भी इतनी अच्छी नहीं बन रही थी एंड क्वालिटी में जो है वो वाला मज़ा नहीं आया था जो आना चाहिए था सबसे पहला। फिर दूसरी बात, ये जो Controller था ये प्लग एंड प्ले वाला नहीं था। इसका मतलब कि मैं ये नहीं था कि मैं इसको किधर कनेक्ट करूँ और अपना प्ले करने लग जाऊँ, लाइक जो अच्छे अच्छे Controller में फीचर मिलता है, बट वो नहीं था। इस, इसके लिए जो है फिर मेरे को ड्राइवर डालने पड़े थे। और ड्राइवर सबसे मेरे को दिक्कत ये हुई थी कि मेरे जो लैपटॉप है उसमें जो है डिस्क ड्राइव नहीं है, और आजकल के जो लैपटॉप आते हैं उसमें डिस्क ड्राइव नहीं आती है साथ में। तो मेरे को जो है दिक्कत हुई थी, या फिर मैंने जो है डाउनलोड करा था ड्राइवर को अलग से एंड इंस्टॉल किया था। फिर उसके बाद जो है मैंने उसको कॉन्फ़िगर किया उस हिसाब से। कॉन्फ़िगर करने के बाद जो है मैंने एक Controller टेस्ट किया एंड इसमें जो है मोटर एंड इसका जो कीज थी वो सब सही से काम कर रहे थे। बट फिर जो है मैंने अपना मेन काम जिसके लिए मंगवाया था ये वो किया, वो थी हमारी Gaming. तो मैंने Gaming करी, इस पर Gaming मैंने जो है छोटी गेम से स्टार्ट किया जो कि थी अपनी N F S most wanted दो हज़ार पाँच ब्लैक एडिशन, वो थी। मैंने उस पर ट्राई किया एंड उसमें जो है मेरा वाइब्रेशन वर्क ही नहीं कर रहा था, पता नहीं क्यों, बट नहीं कर रहा था वाइब्रेशन वर्क। एंड जो उसकी लेफ्ट वाली की थी वो तो मूवमेंट वाली जो लेफ्ट की थी वो तो अपने यहाँ पे जो लेफ्ट में जा रही थी, पता नहीं क्या ही दिक्कत थी। तो मेरे को लगा हो सकता है Controller में दिक्कत होगी। फिर मैंने दोबारा जो टेस्टिंग करी इसकी, टेस्टिंग करी तो देखा Controller में तो कोई दिक्कत नहीं, वो तो सही दिखा रहा है, बिल्कुल सारी चीज़ें सही दिखा रहा है। एन एफ एस के बाद जो है मैंने उस पर एक बड़ी गेम ट्राई करी जो कि थी जी टी ए फाइव, काफ़ी बड़ी गेम है खैर। तो मैंने वो जो है ट्राई करी एंड वो तो पहले चली ही नहीं, ओपन ही नहीं हो रही, कि जैसे मैं Controller लगा के रखता एंड गेम जो है मैं ओपन करता तो वो गेम जो है थोड़ी ओपन होती एंड स्टार्टिंग की स्क्रीन आती एंड बंद, क्लोज। मैं डर गया, मैंने क्या हो गया ये तो।
फिर जो है मैंने दो तीन बार ट्राई किया तो नहीं हुआ, लेकिन फिर मैंने Controller निकाला एंड फिर जब गेम अपनी प्ले करी तो वो सही प्रॉपरली वर्क कर रही थी। Then उसमें जो है फिर मैंने प्लग किया, then कोई दिक्कत आई नहीं, बट उसमें जो कैलिब्रेट नहीं हो पाया, फिर उसमें जो Controller को वो डिटेक्ट ही नहीं कर पाया। तो वो Generic Controller था इसलिए क्यों, क्योंकि जी टी ए फाइव जो है एक अच्छा अच्छी खासी गेम है, अच्छे खासे जो है Controller वो उसको सपोर्ट करते हैं। बट फिर मैंने जो है जब कुछ समझ में नहीं आता तो अपना यूट्यूब जिंदाबाद, तो मैंने जो है फिर यूट्यूब पे Video खोली एंड देखा कि कैसे जो है मैं अपने इसको Controller कनेक्ट कर सकता हूँ। तो उस पर Video थी, वो थी एक स्टीम के जरिए, तो स्टीम डाला मैंने अपने लैपटॉप में एंड स्टीम से कनेक्ट करके कॉन्फ़िगर करके जो है मैंने फिर जी टी ए को खेला एंड उसमें जो ओपन हो गई। बट सारी चीज़ें चल रही थी, बट उसमें एक चीज़ नहीं चल रही जो कि थी कैमरा मूवमेंट। जो कैमरा मूवमेंट था वो जो राइट लेफ्ट तो हो रहा है लेकिन ऊपर नीचे एंड जो 360 डिग्री में वो नहीं हो रहा था। तो मेरा जो है पूरा मूड ख़राब, मैंने कहा पैसा वेस्ट, पूरा बर्बाद हो गया ये तो बेफालतू में मैंने जो Controller ये वाला मंगवाया, किसी काम का ही नहीं है ना तो मैं इसमें एन एफ एस खेल पा रहा हूँ सही से, ठीक है ना मैं इसमें अपनी जी टी ए खेल सकता हूँ। तो और यही मेरी मेन गेम थी, मैंने इनके लिए मंगवाया था और वही चलनी थी, तो क्या फ़ायदा उसका। और जी टी ए खेलते वक्त भी जो है ना, जब मैंने जो है स्टीम से कनेक्ट करके खेला जी टी ए को, तो उसमें जो वाइब्रेशन तो हो ही नहीं रही थी। तो मैंने कहा ये तो बेकार है, क्या फ़ायदा मोटर का। फिर जो है मेरे को लगा मोटर सही से वर्क कर रही है नहीं कर रही है, तो फिर मैंने जो है टेस्टिंग दोबारा करी इसकी, जो उसके ड्राइवर आते साथ में, उसी में जो एक टेस्टिंग का ऑप्शन मिलता है, तो वहाँ पे जाके मैंने टेस्ट करा इस Controller को, तो देखा मैंने इसकी जो मोटर है, डुअल मोटर है, नाम की मोटर है खाली, वो जो है बहुत स्लो हो चुकी थी। जबकि आधे दिन में इसका यही हाल हो गया था, अगर मैं इसको दो दिन सही से चला लेता तो क्या ही हाल होता है इसका। तो इसलिए मैंने सबसे पहले जो है मैं अमेज़न पे गया, मैंने देखा कि इसकी जो रिप्लेसमेंट पॉलिसी है या नहीं है, सबसे पहले ये चेक किया मैंने। मैंने देखा है रिप्लेसमेंट पॉलिसी, तो मैंने इसको जो रिप्लेस कर दिया, रिप्लेस क्या किया, रिटर्न ही कर दिया एंड जो अपना रिफंड जो है वो लिया मैंने, क्योंकि इसमें जो है दिक्कत ही दिक्कत थी। तो सिंपली मैं आपको ये बताता हूँ कि आपको ये जो Controller है या फिर ऐसे सिमिलर कंट्रोलर्स क्यों नहीं लेने चाहिए। सबसे पहला जो है इसकी ग्रिप, ग्रिप जो है इनमें प्लास्टिक की मिलती है एंड रबर की ग्रिप नहीं मिलती है। सेकंड चीज़ क्या थी, इस Controller में जो है वायर छोटी थी काफ़ी, तो अगर आप चाहते हो दूर से बैठ के गेम एंजॉय करना Gaming को, तो आप वो भी नहीं कर सकते। थर्ड चीज़ क्या थी, ये जो है इतना इफेक्टिव नहीं था, मेरी जो गेम है थी इस पर सही से वर्क करी नहीं। लाइक मैंने आपको बताया N F S and G T A का अपना Experience बताया, और मैंने इस पर सच्ची में जो है दो गेम ही ट्राई की थी, क्योंकि मेरे को ये मेन गेम थी मेरी, जब इन्हीं पर सही से वर्क नहीं किया तो बाकी तो मैं क्या करता। हाँ एंड हाँ एक गेम और थी जो कि थी बैटमैन आर्खम नाइट करके, वो जो है प्रॉपर वर्क कर रही थी, बट उसमें भी जो है मोटर तो वर्क कर ही नहीं थी किसी भी गेम में, इसकी जो है मोटर तो वर्क करी ही नहीं। एंड लास्ट चीज, अगर आप जो है इस Controller को या ऐसे Controller को जो है न्यू गेम्स के लिए खेलना चा, लेना चाहते हो तो मत लेना बिल्कुल भी, क्योंकि ये सपोर्ट नहीं करता न्यू गेमों को सही से। एंड जो है आप अगर ये Controller नहीं लो तो सवाल उठता कौन सा Controller लो।
तो कुछ Controller जो आपकी स्क्रीन पर दिख रहे होंगे ये वाले, तो आप इन Controller में जो चूज़ कर सकते हो अपने प्राइस के हिसाब से। थोड़े महंगे होते हैं Controller बट अच्छे होते हैं एंड आपको जो एक अच्छा फीलिंग देते हैं एंड अच्छा जो है आपका Experience रहेगा इसके इनके साथ। और अगर आप चाहते हैं कि मतलब आप जो है नई गेम खेलते ही नहीं है या आपके लैपटॉप में जो है या आपके पीसी में नई गेम सपोर्ट ही नहीं करती, देन भी मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इस Controller की जगह जो है, इससे सस्ते जो Controller होते हैं लाइक 200 के अराउंड जो Controller होते हैं वो लीजिए, कोई फ़ायदा नहीं है। ये Controller जो है इस पे बाकी के जो पैसे हैं वो वेस्ट ही है। वो Controller जो आपको थोड़े सस्ते पड़ेंगे एंड जो Experience वो सिमिलर ही रहेगा। तो दोस्तों बस आज की Video में इतना ही, बाकी अगली Video में मिलते हैं। अगर आपको Video अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, अगर आपको कोई क्वेश्चन या सजेशन है तो कमेंट करके बताना। एंड हाँ, अगर आप चाहते हो मेरे को सपोर्ट करना है या चाहते हो मेरी आने वाली Video जो है मिस ना कर पाओ तो चैनल को जो है सब्सक्राइब कर देना। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग, जय हिंद।